Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। आप सभी लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट न्यूज़ है, ख़ास तौर से ऐसे अभ्यर्थी जो कि नॉन टीचिंग का फॉर्म भरना चाहते हैं और ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने ऑलरेडी EMRS यानी एकलव्य मॉडल रेजिडेंटल स्कूल में ऑलरेडी फॉर्म भरा है, उनके लिए भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ है। क्योंकि जिन्होंने फॉर्म भर दिया है वह इंतज़ार कर रहे थे अपने एग्ज़ाम डेट की कि अब आपके एग्ज़ाम होंगे, कब तक होंगे इसके विषय में। तो जब इन्होंने फॉर्म रीओपन कर दिया है तो अभी आपकी एग्ज़ाम डेट तो नहीं आ रही है। जैसे ही कोई सूचना एग्ज़ाम डेट को लेके आएगी तो होगा, आपको बता भी दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि अब आपके जो अगर फॉर्म रीओपन हो गए हैं तो ये मान के चलिए आपका अक्टूबर है, आपके एग्ज़ाम जो है दिसंबर से पहले नहीं होंगे। तो जो अभ्यर्थी अभी इसमें शामिल होने वाले हैं, फिर से जिन्होंने फॉर्म किन्हीं कारणों से नहीं भरा था, तो आपके लिए फॉर्म मान लीजिए रीओपन है तो आप भर सकते हैं फॉर्म। आपके लिए सुनहरा अवसर एक तरह से कह सकते हैं। और जो लोग इंतज़ार कर रहे थे एग्ज़ाम के लिए तो उनके लिए अच्छी खबर भी नहीं है, लेकिन फ़िलहाल जो चीज़ है सामने उसको देखना ही होएगा। और आप लोग जिनकी तैयारी काफ़ी आगे आ चुकी है वो और बेहतर तैयारी करें। अब आपकी मुझे लगता है कि दिसंबर तक आपके एग्ज़ाम करा लिए जाएंगे। जैसे ही सूचना आती है एग्ज़ाम को लेकर आपको बताया जाएगा। आवेदन करने का एक और मौका मिला है ऐसे अभ्यर्थी को जिन्होंने नहीं किया था। अभी आपने देखा होगा जो सीटेट का आपका रिज़ल्ट आया है, 20 अगस्त को आपका एग्ज़ाम हुआ था, तो 20 अगस्त का रिज़ल्ट जो है सीटेट का जारी किया गया है। तो जो अभ्यर्थी पास हो चुके हैं, मतलब क्वालिफाई कर लिए हैं, वो भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि इसमें टीचिंग और नॉन टीचिंग दोनों के पद शामिल हैं। आपको यहाँ पे नॉन टीचिंग इसलिए मेंशन किया गया क्योंकि अधिकतर अभ्यर्थी जो है यूनिवर्सिटी में, स्कूल में, हर जगह आप देखेंगे क्लर्क लेवल के फॉर्म भरते हैं, ग्रुप सी लेवल के, तो नॉन टीचिंग की काफ़ी अच्छी खासी पोस्ट है इसमें और अलग अलग है। जैसे आप देखेंगे इसमें आपकी JSA की है, वार्डन भी आप एक तरह से मान सकते हैं, और आपका lab attendant की है, accountant की पद है, इसमें अलग अलग पद हैं। सबके जो भी पोस्ट है उसके विषय में भी आप भी आपको बता दिया जा रहा है, आप देख लीजिए। इसमें TGT और PGT की है, प्रिंसिपल की है, अलग से पोस्ट इसमें निकाली गई है और अच्छे खासे पद हैं, कम नहीं है। आइए हम उनको देखते हैं। जो लोग नए हैं उनको फिर से इसको देख लीजिए, और जो लोग पहले से इसमें फॉर्म भरे हैं आपको डेट के बारे में बता ही दिया गया है, बाकी आप अपनी तैयारी अच्छे से करिए। एक चीज़ और जान लीजिए, जो अभी अप्लाई करेंगे अभ्यर्थी, कि आप अभी जितने अभ्यर्थी पहले से पढ़ रहे हैं, अब ऐसा मत समझिएगा कि उनकी बहुत तैयारी आपकी नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। कॉमन सब्जेक्ट है, आप पढ़ते आए हैं तो बस आपको भी अच्छे से पढ़ना है। ये नहीं दिमाग में रखना है कि मैं मेरे तो बहुत पीछे हो गया, लोग पहले से पढ़ रहे हैं, अभी फॉर्म रीओपन हुआ, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप चाहेंगे तो कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। आइए हम देखते हैं इसके विषय में जो कि आपको जानना चाहिए।
जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बताया, आपके PGT, TGT सभी के लिए इसमें पद हैं, तो दो आपको पोर्टल ओपन दिखाई देंगे। वो पोर्टल अभी री ओपन हुआ है तो उसमें आप देखेंगे PGT principal and non teaching post के लिए अलग से रिक्रूटमेंट का खुला हुआ है। आपका इसमें शॉर्ट में लिखा होता है EMRS, मतलब है आपका एकलव्य मॉडल रेजिडेंटल स्कूल, ठीक है। आइए आगे देखते हैं। आपके जो फॉर्म रीओपन हुए हैं कब तक के लिए उसे देख लीजिए। 19 अक्टूबर आपकी लास्ट डेट रखी गई है। लास्ट डेट आपकी फ़ी की भी वही रखी गई है जो कि फॉर्म की लास्ट डेट है। मैक्सिमम टाइम ऐसा होता नहीं है, ऐसा होता है कि जो फीस पेमेंट की डेट होती है एक दो दिन बाद की होती है, लेकिन इसमें जो है दोनों सेम डेट रखी गई है। आपको ज़्यादा मौका तो नहीं मिला है, लेकिन अगर आप भरना चाहेंगे तो भर सकते हैं। चार से पाँच दिन का ही वक्त मिला है आपको। और यहाँ पर देखिए इसकी फ़ी फ़ी की बात करें तो उसमें ज़्यादा है। आप जो जब कैंडिडेट जो भी स्टूडेंट है पढ़ाई करते हैं तो उस दौरान ये फ़ीस बहुत ही ज़्यादा लग समझ में आती है, है भी। देखिए अगर आप प्रिंसिपल के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो 2000 फ़ी है। एस सी एस टी और पी एच की कहीं पर भी कोई फ़ीस नहीं दे हैं जितने भी इसमें पद हैं, ठीक है। तो इनका आप समझ लीजिएगा, इन पे को, कोई फ़ीस नहीं देनी है। और इसी में बता दूं कि फ़ीमेल कैंडिडेट जितने भी महिला अभ्यर्थी हैं उनको फ़ी पेमेंट करना है जिस कैटेगरी से वो आ रही हैं। अगर आप जनरल के हैं, ओबीसी के, EWS के हैं, उसी के अकॉर्डिंग फ़ीस पेमेंट करनी है। अगर PGT की बात करें तो आप जनरल, ओबीसी, EWS की पंद्रह सौ रुपये है। और वहीं पर जो आपकी नॉन टीचिंग है, नॉन टीचिंग के जितने भी पद हैं सभी के लिए एक हज़ार रुपये फ़ीस देनी है। General, OBC, EWS, male, female सभी को इक्वल फीस देनी है, एक हज़ार लगेगी। S C, S T, P H की कोई फ़ी नहीं है, मैंने पहले ही बताया है। इसमें आप देखेंगे चार हज़ार बासठ टोटल पद है। इसमें कैटेगरी वाइज डिवाइड है। आइए हम देख लेते हैं कि कैटेगरी वाइज कितने कितने पद आ रहे हैं। आप यहाँ पर देखेंगे तो ये पोस्ट है, पोस्ट के नेम को देखते हैं कि कौन लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, आपके पास क्या डिग्री होनी चाहिए। अगर प्रिंसिपल के पद के लिए बात करें तो 303 टोटल पद है। 50 साल आपकी मैक्सिमम एज रखी गई है, आयु सीमा जिसे कहेंगे। Master degree in any subject, BEd exam pass होना चाहिए और 12 साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए टीचिंग का, तब आप प्रिंसिपल के पद पर आवेदन कर सकते हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आपके पास है, पीजी है अगर आपके पास, तो PGT पे फॉर्म भर सकते हैं। बीएड है या नहीं है, अगर नहीं है तो भी चलता है इसमें, ठीक है। ये हर जगह का यही रूल है। इसमें दो हज़ार दो सौ छाछठ है, सब्जेक्ट वाइज है इसमें अलग अलग। अगर आप डिटेल वैकेंसी को ओपन करके विज्ञापन देखेंगे तो आप वहाँ पर देख लेंगे। accountant की बात करें, ये नॉन टीचिंग पोस्ट में आपके आएंगे तो 361, 361 पद हैं टोटल। मैक्सिमम एज तीस साल ही रखी गई है जितने भी नॉन टीचिंग पोस्ट हैं। बैचलर डिग्री इन कॉमर्स, आपके पास बी कॉम की डिग्री होनी अनिवार्य है। बीए और बीएससी या कोई अदर नहीं इस पर अप्लाई कर सकते हैं। accountant में अक्सर ऐसा ही होता है। इसमें कोई कंप्यूटर का सर्टिफिकेट नहीं मांगा गया है, ये अच्छी बात है। अब बात करते हैं आपके जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट की। जैसा आप यूनिवर्सिटी में जेएनयू हो गया, आपका इग्नू हो गया, आपने अभी फॉर्म भरा ही था, जिन अभ्यर्थियों का नहीं भी हुआ है उनके भी रिजल्ट आ ही चुके हैं, तो आप परेशान ना हो। मैंने कहा था आपके लोगों के लिए अगर तैयारी बेहतर है तो एक दिन आपका कहीं ना कहीं कुछ अच्छा ही होना है। तो आप यहाँ देखिए seven hundred fifty nine total पद हैं।
और इसमें इंटरमीडिएट आप पास होने चाहिए, टाइपिंग आपको आनी चाहिए, अगर नहीं भी आती तो सीख लीजिए। इंग्लिश या तो हिंदी दोनों में से कोई एक टाइपिंग करनी है, ठीक है। और जित जब और का ऑप्शन होता है तो मैक्सिमम कैंडिडेट इंग्लिश ही चूज़ करते हैं क्योंकि हिंदी में फॉन्ट का इशू हो जाता है। Thirty five word per minute English में टाइपिंग, अगर इंग्लिश कर रहे हैं, हिंदी में करना चाहते हैं तो थर्टी वर्ड पर मिनट की टाइपिंग स्पीड आपकी मांगी गई है। lab attendant की बात करें यहीं पर तो three hundred seventy three total पद हैं और इसमें आपको सर्टिफिकेट क्या मांगा गया है, अगर आपने टेंथ पास किया है, आपके पास या तो डिप्लोमा इन लेबोरेटरी का होना चाहिए, अगर ये नहीं है तो आपको ten plus two intermediate with science stream, science stream में बायो और मैथ दोनों के स्टूडेंट आते हैं, जैसे पीसीएम फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ आपने लिया हो या आपने बायोलॉजी पढ़ी हो तो दोनों लोग अप्लाई कर पाएंगे lab attendant में। यहाँ कहीं पर भी ये नहीं लिखा है कि बायो से होना मस्ट है, तो इस बात को ध्यान रखिएगा। तो ये रहे इसके लिए। अब हम बात करते हैं अगले पद की। अब यहाँ बात करेंगे हम TGT और वार्डन की पद के लिए। तो आप देखेंगे इसमें भी फ़ी आपकी वही पंद्रह सौ है और नॉन टीचिंग जो आपकी वार्डन की है उसमें एक हज़ार है। इसमें भी लास्ट डेट वही है जो कि उन्नीस अक्टूबर है, ठीक है। इसमें टोटल पदों की संख्या कितनी है, छः हज़ार तीन सौ उनतीस पद हैं। और उधर चार हज़ार बासठ थे, इधर तीन हज़ार जो है तीन सौ उनतीस पद है, ठीक है। आइए आगे देखते हैं इसमें क्या है। तो अगर TGT के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी पाँच हज़ार छः सौ साठ पद टोटल मिलते हैं आपको TGT के लिए। इसमें बैचलर डिग्री होनी चाहिए आपके पास और आप सी टेट पास होना चाहिए। सी टेट का रिज़ल्ट जो अभी आपका एग्ज़ाम हुआ था अगस्त में, बीस अगस्त को हुआ था, उसके रिज़ल्ट को जारी कर दिया गया है। तो जो लोग पहले नहीं भर पाए होंगे अब वो भर सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको पता है कि आप क्वालिफाई हैं या नहीं हैं, तो आप भी फॉर्म इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बात करें हॉस्टल वार्डन की, तो इसके लिए टोटल पदों की संख्या है सिक्स हंड्रेड सिक्सटी नाइन। इसमें आपको होना चाहिए सिर्फ बैचलर डिग्री, बीएससी हो, बीसीए हो, बीए हो, बीकॉम हो, कुछ भी हो, ठीक है, आप फॉर्म आपको अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कोई इशू नहीं है। बीटेक हो तो भी अप्लाई कर सकते हैं। बैचलर डिग्री मांगा है, ये नहीं पूछा है कि किस स्ट्रीम से है, तो वार्डन के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। मैक्सिमम एज थर्टी फाइव है, ठीक है। तो ये रही जानकारी इसके विषय में। उम्मीद है आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। जो लोग अभी फॉर्म नहीं भरे थे और भरने के इच्छुक हैं तो सोचना नहीं है, भर लेना है, क्योंकि देखिए आपको चार पाँच दिन मिला है, उसमें से भी आप साइट का इशू जानते हैं, कुछ ना कुछ हो ही जाता है। तो भरना चाहते हैं फॉर्म तो भर लीजिए और अपनी तैयारी करते रहिए। और फिर से कहेंगे ऐसे अभ्यर्थी जो कि अभी फॉर्म भरना चाह रहे हैं और इस बात से नहीं डरें कि आपकी तैयारी नहीं है, एग्ज़ाम जल्दी हो जाएगा, कुछ नहीं है, आप पहले से भी पढ़ते आए हैं, बस फोकस होके अपना काम करते रहिए और आप सक्सेस ज़रूर होंगे। आपके कोई डाउट हो तो आप पूछ लीजिएगा। अगर आपकी क्वेरीज ज़्यादा होती है, डाउट ज़्यादा है, तो नेक्स्ट वीडियो में सभी चीज़ों को लेकर एक वीडियो बना दी जाएगी जिससे आपके डाउट को क्लियर किया जा सके। इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। पढ़ाई करते रहिए, नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे। टेक केयर, जय हिंद।